एट इलेवन में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अभी बज रहे हैं एग्जैक्टली दस और यहाँ पे हम अगर समझने की कोशिश करें, बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है आपका सैंतीस हज़ार सात सौ पे और निफ्टी ट्रेड कर रहा है आपका सत्रह हज़ार छः सौ नब्बे पे। सत्रह हज़ार सात सौ के नीचे कामकाज ये कर रहा है। ऑप्शन चेन में समझें तो यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करता हूँ ऑप्शन चेन डाटा और यहाँ पे देखेगा आपको सत्रह सात सौ की कॉल पे ज़बरदस्त ओपन इंटरेस्ट बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। यहाँ पे पचपन लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे ऐड हो गया है और वहीं अगर पुट पे बात करें तो सैंतालीस लाख का यानी सैंतालीस लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है। सत्रह छः सौ की कॉल पे अभी कोई ओपन इंटरेस्ट नहीं बढ़ा है। सत्रह छः सौ की पुट पे छत्तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा है। इसका मतलब क्या है, अगर सत्रह हज़ार छः सौ के नीचे हम जाएंगे तभी हम कह सकते हैं कि हम वीकनेस की तरफ बढ़ रहे हैं, अदरवाइज़ फ़िलहाल हमें जो दिख रहा है वो कंसोलिडेशन यहाँ पे दिख रहा है। तो इतना आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ रहा होगा। ऊपर सत्रह आठ सौ आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा क्योंकि चौहत्तर लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे ऐड हो गया है। और ये सीरीज़ जैसा कि मैंने आपको बताया छोटी सीरीज़ है तो इसमें ट्रेडिंग सेशन कम है, तो इसमें मार्केट कंसोलिडेशन ज़्यादा करने की कोशिश करेगा क्योंकि जो छोटी सीरीज़ होती है उनमें कंसोलिडेशन में ज़्यादा पैसा मिल जाता है ऑप्शन राइटर को, क्योंकि बहुत तेज़ी से टाइम डिके होता है तो उसका एडवांटेज उन्हें ज़्यादा मिल जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे आप देखोगे तो कि, कि कंसोलिडेशन ज़्यादा हो रहा है। अगर हम चार्ट को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कोशिश करें तो यहाँ पे देखो सिंपल सी चीज़ है, फिफ्टीन मिनट का चार्ट मैं आपको लगा रहा हूँ। ये पर्टिकुलर रेंज है हमारी जिसके अंदर निफ्टी ट्रेड कर सकता है। हम अभी लोअर रेंज में तो हो सकता है आपको सेकंड हाफ में थोड़ी सी और रिकवरी देखने को मिले और फिर यहाँ से दोबारा से गिरावट देखने को मिले, यानी ये कंसोलिडेशन का बिहेवियर यहाँ पे हो सकता है। ब्रेकडाउन यहाँ पे तभी होगा जब ये सत्रह हज़ार छः सौ के नीचे ट्रेड करेगा, ठीक है ना। इसके अंदर ट्रेड कर रहा है तो उसका मतलब यही है कि यहाँ पे क्या है कि ये थोड़ी बहुत नीचे सेलिंग आएगी, फिर बाइंग आएगी, फिर सेलिंग आएगी, फिर बाइंग आएगी, इस तरीके का बिहेवियर ट्रेड करेगा। और ऐसे बिहेवियर में क्या है, पैसे बनना बहुत मुश्किल होता है, खासकर ऑप्शन बायर के लिए। ऑप्शन बायर को यहाँ पे पैसे मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी आप देख सकते हो यहाँ पे क्या हुआ, ये नीचे गया, नीचे से अभी इसने रिकवरी दिखाई, फिर नीचे आया। एक वॉलेटाइल सेशन सा दिख रहा है यहाँ पे क्योंकि कंसोलिडेशन ऐसे ही होता है, एक वॉलेटिलिटी के अंदर होता है। और अगर 15 मिनट में आप देखोगे तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर ये इसी रेंज के अंदर कामकाज कर रहा है। सैंतीस हज़ार चार सौ के नीचे अगर ये सेकंड हाफ में ब्रेक होता है, मतलब सेकंड हाफ में आपको करीब एक बजे के बाद ये सैंतीस हज़ार चार सौ को ब्रेक करता है, तो आप यहाँ पे एग्रेसिवली सेल कर सकते हो। टारगेट आपके लिए सैंतीस हज़ार का होगा और उसको आप कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए।
ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे फोकस क्या रखना है कि सेकंड हाफ में Bank Nifty अगर ये नीचे ब्रेक करता है आपका सैंतीस हज़ार पाँच सौ, चार सौ के लेवल को ब्रेक करता है तो फिर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जब तक ये नीचे सेकंड हाफ में ब्रेक नहीं करता तब तक यहाँ पे कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, यहाँ पे वॉलेटिलिटी रहेगी। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो डाउ फ्यूचर देख लेते हैं आप एक बार कैसा कामकाज कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप डाउ फ्यूचर में जाते हैं, इंडेक्सेस फ्यूचर्स, और अभी जो डाउ फ्यूचर करीब काम कर रहा है 180 पॉइंट और 112 पॉइंट यहाँ पे नैस्डैक फ्यूचर डाउन है और 180 पॉइंट डाउ फ्यूचर डाउन है। तो ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए कि सेकंड हाफ में अगर ब्रेकडाउन होता है तो वो सक्सेसफुली ब्रेकडाउन माना जा सकता है, बट अभी फ़िलहाल ऐसे सिम्टम्स नहीं दिख रहे हैं क्योंकि Bank Nifty कहीं ना कहीं सैंतीस सात सौ पे होल्ड कर रहा है और निफ्टी कहीं ना कहीं 17,700 के आसपास होल्ड कर रहा है। तो नज़र रखो सेकंड हाफ में अगर आपको कोई ब्रेकडाउन होता है तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।